जय हिंद दोस्तों, उत्तर प्रदेश के चुनाव में नेताओं का दल बदल का खेल शुरू है। एक पार्टी को छोड़कर आ रहा है, दूसरा पार्टी में आ रहा है, दूसरा किसी पार्टी में जा रहा है तो तीसरा किसी और पार्टी से छोड़कर तीसरी पार्टी में आ रहा है। पर दोस्तों मीडिया का खेल भी शुरू है, धर्म में बांटने की कोशिश की जा रही है, जाति और बिरादरी में भी बांटने की कोशिश की जा रही है उत्तर प्रदेश चुनाव के अंदर दोस्तों। पर दोस्तों आजम खान के जो जेल के अंदर हैं, उनके बेटे अभी हाल ही में जेल से बाहर आए हैं अब्दुल्ला आजम। अब्दुल्ला आजम को समाजवादी पार्टी ने स्वार सीट से उम्मीदवार बनाया है। अब दोस्तों अब्दुल्ला आजम को जो स्वार सीट से उम्मीदवार बनाया है समाजवादी पार्टी ने, तो बीजेपी की गठबंधन, बीजेपी का जो गठबंधन है उसने तुरप का इक्का फेंका है और तुरप की चाल चल दी है। बीजेपी की गठबंधन सहयोगी अपना दल, जो अनुप्रिया पटेल की पार्टी है अपना दल, कैबिनेट मिनिस्टर भी हैं अनुप्रिया पटेल, उन्होंने अब्दुल्ला आजम जो जिस सीट से चुनाव लड़ रहे स्वार सीट से, उस सीट पर अपना उम्मीदवार, मुस्लिम उम्मीदवार उनके सामने उतार दिया है। दोस्तों 2017 में बता दूं, कोई भी मुस्लिम उम्मीदवार को बीजेपी या बीजेपी की गठबंधन पार्टियों ने टिकट नहीं दिया था। ये 2014 के बाद ये पहली बार हो रहा है कि गठ बीजेपी के गठबंधन ने अब्दुल्ला आजम के सामने एक मुस्लिम उम्मीदवार को टिकट दिया है, जिसका नाम है Haider Ali Khan. दोस्तों ये बड़े दिग्गज कांग्रेस पार्टी के नेता थे। अब इन्होंने कांग्रेस पार्टी को छोड़कर अपना दल को ज्वाइन करने के बाद अपना दल ने इन्हें दोस्तों उम्मीदवार बना दिया है। अब्दुल्ला आजम जो अभी जेल से बाहर आए, आजम खान के बेटे हैं, स्वार सीट से समाजवादी पार्टी ने उन्हें टिकट दिया है। स्वार सीट से अपना दल ने मुस्लिम उम्मीदवार जो बीजेपी की सहयोगी पार्टी है, अनुप्रिया पटेल की पार्टी है, कैबिनेट मिनिस्टर है भारतीय जनता पार्टी की सरकार में, उन्होंने हैदर अली को स्वार सीट से दोस्तों उम्मीदवार बनाया है। अब दोस्तों देखना यह है कि ये जो तुरुप का इक्का फेंका है बीजेपी गठबंधन ने, ये कितना कामयाब होता है, ये आने वाला टाइम बताएगा। पर ये पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है इस पर मुझे नीचे comment बॉक्स में अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।